असलामु अलेकूम, वेलकम टो कुकिंग विद बेनजीर, मैं बेनजीर हूँ और अगर आप सिंपल और आसान रेसिपीज ढूंड रहे हैं, तो आप बिलकुल सही जगे पर आए हैं, और अगर आप ने हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया हैं, तो कर लीजिए, क्योंकि आपको हमारी रेसिपीज इंशालला बहुत पसंद आने वाली है, आज हम बनाएंगे फलाफिल, फलाफिल एक ट्रेडिशनल मिडल इस्टन फूड है, जिसे पीता ब्रेड और हमस के साथ सर्फ किया जाता है, वैसे आप इसे सिंपल चटनी और केचप के साथ भी सर्फ करें तो भी ये खाने में बहुत अच्छी लगती है, तो चलिए आज फलाफिल बनाएं, हमने यहाँ पर छोले ले लिये हैं, भीगे हुए, छोलो को हमने रात में भीगा दिया था, कम से कम 10-12 घंटे हमें भीगा के रखना है पानी में, फिर बाद में पानी को हमने पानी को हमन भीग जाने के बाद यह तकरीबन दो कप के करीब हो गए है, हमने छोले को एक चौपर में डाल दिया है, आप चाहें तो मिक्सर ग्राइंडर का इस्तमाल कर लें, हम इसमें आधा प्यास डाल देंगे, स्लाइस करके, हमने मीडियम साइज का आधा प्यास यूस किया है, 6-7 लसन की कलिया भी डालेंगे, दो हरी मिर्चियों को इस तरह हमने चार पीसिज में कट करके डाला है, काफी सारा हरा धनिया डालेंगे, दंडी के साथ डालेंगे हम, इससे बहुत अच्छी खुश्बु आती है, फलाफिल में पासली का इस्तमाल किया जाता है, अगर आपके टी स्पून यूज कर रहे है, एक टी स्पून के करीब नमक, इन सारी चीजों को हम चॉपर में चॉप कर लेंगे, ध्यान रखना है, बिल्कुल फाइन पेस्ट नहीं बनाना है, थोड़ा दरदरा रखना है, अच्छी तरह से हमने इसे ग्राइंड किया है, आप देख सकते कि यह बिल्कुल बारिक पेस्ट सा नहीं है, मोटा मोटा है, ऐसा ही रखें, इसमें ज्यादा पानी नहीं है, क्योंकि हमने छोले को अच्छी तरह से सुखाया था, इस तरह जब हम इसे करें, तो एक बॉल बनना चाहिए, आपने अगर पानी ज्यादा रखा है, तो इस तर तकरीबन 1.5 टीस्पून डालें, एक चौथा एटीस्पून बेकिंग सोडा, यानी खाने का सोडा, थोड़ा सा हम डालते हैं, क्योंकि हम चाहते हैं, यह थोड़े फलफी बने, वैसे आप चाहें तो अवइड भी कर सकते हैं, और अच्छी तरह से यह सारी चीजने मिलाए कैसी लग रही है, अच्छी लग रही है ना, तो लाइक जरूर कीजिएगा हमारे वीडियो को, और अगर आप इस रेसिपी के बारे में कुछ पूछना चाहते हैं, या कोई और रेसिपी देखना चाहते हैं, तो हमें जरूर कमेंट करके बताईएगा, चलिए आगे बढ़ और दूसरा तरीका यह है कि आप हलके हलके इसे प्रेस कर दें और एक पैटी की तरह बनाए, आपको जो भी तरीका पसंद है वो तरीके से आप बना सकते हैं, हम इस तरह से इने थोड़ा थोड़ा सा प्रेस करके बनाने वाले हैं, फलाफिल को डालते ही, एक दम से पल्टाना नहीं है, एक से दो मिनिट तक पकने देना है, मीडियम फ्लेम पर, फिर हम इन्हें गोल्डन होने तक पकाएंगे, फ्लेम को बहुत ज़्यादा हाय ना रखें, क्योंकि हम चाहते हैं कि अंदर तक अच्छी तरह से फलाफिल पक ऐसा ही कलर चाहिए हमें, टिशू पेपर पर निकाल लेंगे, फलाफिल हमस के साथ बहुत अच्छा लगता है, हमस की रेसेपी भी हमने अपलोड की है, आप जरूर से देखें, और फलाफिल और हमस दोनों को बना कर तयार करें, और हमें बताएं किस तरह बना, उमीद करती के अक प yaniThe 50 ना कऊपता है, और बहार कर प्लाफिल और फिर अगल के डाः कर बनाया घपती गएंगे, इनगर वे चेशा कर दो हम साथ जाओ जब मुएंगे, भी और खाचew मेंसेट, और प्लाफिल हम ila उवे उणगर उनकर पामना क्लेखें, एह ब पिया आएंग सिएना क झाल झाल